ipl 2022 के लिए आठों पुरानी टीमों ने अपनी रिटेंशन लिस्ट जारी कर दी है। टीमों ने दो से लेकर चार तक खिलाड़ी रिटेन किए हैं। हालांकि कुछ बड़े खिलाड़ी रिटेन होने से रह गए। वहीं कुछ ऐसे भी खिलाड़ी रिटेन कर लिए गए हैं जिनके बारे में किसी को भी अंदाजा नहीं था। अभी तक विराट Kohli RCB के कप्तान थे। हालांकि अगले साल वो टीम की कप्तानी नहीं करेंगे, लेकिन रॉयल चैलेंजर बैंगलोर ने अपने जिन खिलाड़ियों को रिटेन किया है उससे कई लोगों को आश्चर्य में डाल दिया था। सभी आठ टीमों की तरह RCB के पास भी ये ऑप्शन था कि वो चार खिलाड़ी रिटेन कर लेती, लेकिन टीम ने केवल तीन ही खिलाड़ी रिटेन किए। पहले नंबर पर 15 करोड़ रुपए में विराट Kohli को रिटेन किया गया है। वहीं दूसरे नंबर पर ग्लेन मैक्सवेल रिटेन हुए हैं, जिन्हें टीम 11 करोड़ रुपए देगी। इसके बाद तीसरे नंबर पर मोहम्मद सिराज को रिटेन किया गया है। सिराज को 7 करोड़ रुपए मिलेंगे। वहीं टीम ने शानदार स्पिनर Yuzvendra Chahal को रिटेन नहीं किया है। हालांकि उनके रिटेन होने की पूरी संभावना थी। अब विजय हजारे ट्रॉफी में Yuzvendra Chahal ने शानदार गेंदबाजी की है। दरअसल दोस्तों, Yuzvendra Chahal को RCB ने रिलीज कर दिया है। इससे पहले उन्हें टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 में जाने वाली टीम इंडिया में भी मौका नहीं मिला था। अब RCB से रिलीज होने के बाद Yuzvendra Chahal ने विजय हजारे ट्रॉफी में अचल खेल दिखाया है। पहले मैच में चहल ने 10 ओवरों में 42 रन देकर 3 विकेट लिए। इसके बाद दूसरे मैच में 8 ओवर में 31 रन देकर 2 विकेट लिए। वहीं तीसरे मैच में 10 ओवर में 48 रन देकर 3 विकेट अपने नाम किए। वहीं चौथे मैच में भी Yuzvendra Chahal नहीं रुके। उन्होंने 10 ओवरों में 43 रन देकर 3 विकेट झटके। इसके बाद 10वें ओवर में 46 रन देकर 3 विकेट अपने नाम किए। यानी कि आंकड़ों से साफ जाहिर है कि कोई भी मैच ऐसा नहीं था जिसमें Yuzvendra Chahal ने विकेट ना लिया हो। वहीं आपको बता दें, Yuzvendra Chahal को RCB की ओर से क्यों रिटेन नहीं किया गया ये अभी कहना मुश्किल है। क्या RCB ने Yuzvendra Chahal को रिटेन नहीं किया या फिर खुद Yuzvendra Chahal रिटेन नहीं होना चाहते थे, ये अभी साफ नहीं है, लेकिन हो सकता है कि आगे इसका खुलासा हो जाए। इस बीच Yuzvendra Chahal ने जिस तरह का प्रदर्शन किया है उससे साफ है कि Yuzvendra Chahal mega auction से पहले ही किसी टीम के साथ जुड़ जाए, यानी कि लखनऊ या फिर अहमदाबाद। अगर वो मेगा ऑक्शन में गए तो कई टीमें उन पर दाव लगाना चाहेगी। हो सकता है कि Yuzvendra Chahal ऊंची कीमतों पर बिके। इस बीच Yuzvendra Chahal ने अपने इंस्टाग्राम पर मैचों के कुछ वीडियो शेयर किए हैं। इन 8 बैक टू बैक वीडियो में वो लगातार विकेट लेते दिख रहे हैं। माना जा रहा है कि चहल ये बताना चाह रहे हैं कि उनकी धार अभी भी कुंद नहीं हुई है, वो अभी भी शानदार गेंदबाज हैं। खैर दोस्तों, इससे पहले चहल को लेकर ये बयान भी आया था कि वो csk की टीम का हिस्सा बनना चाहते हैं। ऐसे में ये भी देखना काफी दिलचस्प होगा कि क्या महेंद्र सिंह dhoni Yuzvendra Chahal को Csk की टीम में शामिल करेंगे। खैर, आपको क्या लगता है हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और अगर आप भी चहल को csk की टीम में खेलते देखना चाहते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।